आज हम बात करेंगे अध्यापकों के बारे में अध्यापक यानि गुरू गुरू जिनको हमारी शास्त्रों में भगवान से भी बड़ा दर्जा दिया गया है मा बाप अगर जर्म देते हैं तो गुरू शिक्षा आज ऐसी ही एक गुरू हमारे साथ मौजूद है कांता बेन हाई स्कूल की MSCBA टीचर जोती ठाकुर नमस्ते आप बताएं आप टीचिंग प्रोफेशन में किस तरह आएं सुना था इट इस अ नोबल प्रोफेशन अगर किया होता तो आज विद्या मैम हस्पताल में नहीं होती हैं वह कैसे हमारा सिस्टम खासकार एजुकेशन सिस्टम फॉर एग्जाम्बल जो डिफेंस में हैं उन्हें बहुत सम्मान सुविधाई मिलती हैं जैसे के बहने को खार ट्रावलिंग अलाउंस, मेडिकल सेलिटीज, कैंट टीम वगेरा वगेरा और मिलनी भी चाहिए क्योंकि वो हमारे देश की रक्षा करते हैं और वो जो देश को पढ़ाते हैं क्या वो किसी सम्मान, किसी सुविधा के हग्दार नहीं है? आज मल्टीनैशनल कमपिनीज को ही ले लो वो अपने वरकर्स की सुविधा के लिए क्या कुछ नहीं करते हैं? अगर कॉल सेंटर में भी काम कर लो तो उनकी स्टार्टिंग की सालरी उतनी है जितनी विध्या मैम की आज 28 साल पढ़ाने के बाद है और मैं दाबा करती हूँ उनमें से कोई भी विध्या मैम जितने एडुकेटड नहीं है बस प्रफेशन का फर्क है उन्हें कमपनी की गाड़ी लेने और छोडने आती है हम टीचर्स को ट्रेन या बस में कंसेशन तक नहीं मिलता पर टीचर्स को रिस्पेक्ट तो मिलती है रिस्पेक्ट हमारे देश में रिस्पेक्ट उन्हें मिलती है जिनके प्रफेशन में पैसा होता है पावर होती है, रिस्पेक्ट मिलती है पॉलिटिशिन्स को, फिल्म स्टार्स को, क्रिकिटर्स को, जिने चीफ गेस्ट बनाया जाता है, रिबन कटवाया जाते हैं, आपने कभी सुना कि कोई टीचर सिलेब्रेटी हो और उनसे कुछ इनॉगरेट करवा गया हो, कभी देखा क कि कोई टीचर किसी BMW या आउडी से आता हो, धोती, कुर्ता, पहने, पैदल, पाव में चपल और हाथ में छाता, कि ये टीचर की छबी होती, और सही भी है, टीचर की जितनी सैलरी है, कैसे कैसे तो बेचारे घर चलाते, तो क्या गवर्मेंट की तरफ से टीचर को कोई अला क्योंस मिलता है, पता है कितना, पचीस रुपए, सिर्फ पचीस रुपए, और एक आंसर शीट, चेक करने के चार रुपए पचीस बैसे, कितने, सबाचार रुपए, वो चवणी जो बंध हो चुकी है, वो हम टीचर पर अभी लागो, और ये पैसा स्कूल की तरफ से नही गवर्मेंट की तरफ से आता है, पर भी इतनी महनत करने के बाद, टीचर्स हब नो जाब सिक्यूरिटी, उन्हें कभी भी अचानक स्कूल से निकाल दिया जा सेते हैं, इस बाच सो, कभी सर प्लास कहकर तो कभी इनके पड़ी, जैसे कांता बेन ने विद्या माम को निकाल किसी को कोई मतलब नहीं है कि टीचर कितनी क्वालिफाइड है, कितनी एक्स्पीरियंस है, बस पैसे कम देने पड़ जाएं, और उनकी जगें, अन्ट्रेंड, अन्ख्वालिफाइड लोगों को रख लिया जाता है, कि ताट्स वेरी साइड, जोती अंत में आप क्या कहना चाहेंगी, मैं कुछ कहना नहीं चाहूंगी, मैं सिर्फ पूछना चाहूंगी, कि हाव किन एनिवन फगेट टीचर्स, हमारे तरक की पसंद देश के तरक की पसंद लोगों को, अपनी उस पहली टीचर का नाम तक याद है, जिसने उन्हें ABCD लिखना सिखाय, या फिर दोका टेबल याद करवा, केजी से SSC और फिर कॉलेज ता, कितने टीचर्स ने आपको अपने ज्ञान के श्रोत में नहलाया, लेकिन बदले में आपने उन्हें क्या दिया, किसी ने कभी ये सोचा कि मैं अपनी टीचर को एक गुड मॉनिंग, हाव यू मैम, या हापी दिवाली, हापी न्यू येर का मैसेज भेज दू, जैसे स्टूडन्स को ठीचर्स के ज्यान की जरुरत है, उसी तरह टीचर्स को स्टूडन्स के प्यार और सम्मान की, हमारे देश में सब द्रोनाचार्य और अर्चुन के रिष् मैं पूछना चाहती हूँ, उसके अर्चन कहां है, कहां है उसके अर्चन, जवाब दीजिए, आज एक भी अर्चन, अपने द्रोनाचारे का हाल पूछने तक नहीं गया, शुक्रिया जोदी, तो ये है आज की टीचर्स के हालात, टीचर्स की जिन्दगी में नई सुभा का आगाज होना चाहिए, समाज में बदलाव जरूरी है,